नमस्कार, स्वागत है सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो जैसा कि आप हमारे स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे कि बिहार सरकार icds विभाग की तरफ से एक नया लेटर प्राप्त हुआ है, जिसका यहाँ पे तिथि दिया गया है तीन एक दो हज़ार बाईस, यानी इस लेटर को कल ही भेजा गया है। यहाँ पे संचिका संख्या देख सकते हैं कि जीरो चार। इस लेटर को भेजने वाले हैं अनुसरण पदाधिकारी icds निदेशालय सेवा में सभी जिला प्रोग्राम पदाधिकारी, सभी बाल विकास परियोजना पदाधिकारी, पूरे बिहार में इस लेटर को सामान्य रूप से भेजा गया है। तो आगे आप सभी को बताऊंगा कि इस लेटर का जो विषय दिया गया है वो क्या है, किस संबंध में इस लेटर को भेजा गया है। उससे पहले आप सभी आंगनबाड़ी बहनों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आपने हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिए, और जो भी आंगनबाड़ी बहनें अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं की हैं तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको आंगनबाड़ी से जुड़ी जानकारियाँ ससमय मिलती रहे। तो जैसे कि यहाँ पे इस लेटर का विषय यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि आंगनबाड़ी केंद्रों पर माह दिसंबर 2021 का टेक होम राशन का वितरण करने हेतु टोकन प्रणाली की तिथि विस्तारित करने के संबंध में। तो जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि जो दिसंबर महीने का पोषाहार वितरण की जो अंतिम तिथि रखी गई थी वो इकतीस बारह दो हज़ार इक्कीस तक ही रखी गई थी। तो अभी तक आंगनबाड़ी सेविकाओं द्वारा जो पोषाहार वितरण है वो नहीं किया गया है। तो नीचे जानेंगे इस लेटर में कि इसकी जो तिथि है वो कब तक विस्तारित की गई है। यहाँ पे देख सकते हैं, महाशय उपयुक्त विषय एवं प्रासंगिक पत्र के द्वारा राज्य के सभी आंगनबाड़ी केंद्रों पर पोषाहार टोकन प्रणाली के माध्यम से टेक होम राशन माह दिसंबर 2021 का वितरण करने की तिथि दिनांक इकतीस बारह दो हज़ार इक्कीस तक निर्धारित की गई थी, परंतु वितरण की स्थिति अत्यंत धीमी रहने के कारण निर्देशानुसार दिनांक सात एक दो हज़ार बाईस तक अवधि विस्तारित किया जाता है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि इस तिथि को विस्तारित करते हुए सात एक दो हज़ार बाईस तक ये तिथि विस्तारित की गई है। सात एक दो हज़ार बाईस तक जो भी आंगनबाड़ी सेविकाएं अभी तक पोषाहार वितरण नहीं कर पाई हैं वो सात एक दो हज़ार बाईस तक अपना otp वेरिफिकेशन करके पोषाहार वितरण कर सकती हैं। अतः सभी महिला पर्यवेक्षिकाओं एवं आंगनबाड़ी सेविकाओं को निर्देशित किया जाए कि माह दिसंबर 2021 को शत प्रतिशत पोषाहार कूपन या टोकन प्रणाली के माध्यम से ही कराने हेतु व्यक्तिगत रुचि लेकर समयबद्ध वितरण कराना सुनिश्चित किया जाए। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि जो तिथि है उसको विस्तारित कर दिया गया है। अब जो आंगनबाड़ी सेविकाएं हैं वो अपना otp वेरिफिकेशन करने के पश्चात सात एक दो हज़ार बाईस तक पोषाहार वितरण कर सकती हैं। तो आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही साथ इस लेटर को अन्य आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।